हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेके आया हूँ mhtcet की एक नई सीरीज जिसमें मैं आपको हर चैप्टर के, फिजिक्स के हर चैप्टर के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे करवा के लूँगा और आपको उसका सॉल्यूशन दूंगा। चलो तो स्टार्ट करते हैं पहला सेशन मेरा। मेरा थोड़ा, अ, इंट्रोडक्शन दे देता हूँ स्टूडेंट्स। मैं एक फिजिक्स टीचर हूँ, वर्धा डिस्ट्रिक्ट में मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ। मेरा खुद का कोचिंग क्लासेस भी है, GAWANDE physics क्लासेस करके, एंड ऑल्सो मैं सेल अकेडमी में फिजिक्स टीचर हूँ, ठीक है। तो हमारा पहला सेशन स्टार्ट करते हैं, that is mhtcet master series 2023, और पहला चैप्टर जो है circular motion, इसको हम आगे पढ़ने वाले हैं। देखो अभी सबसे पहला सवाल देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन। बहुत ही सिंपल है। The angular displacement of minute hand in 15 minute is, okay, angular displacement पूछा है। सबसे पहले तो आपको टर्म्स पूरे पता रहने को चाहिए। देखिए थीटा यानी कि क्या होता है, थीटा मतलब angular displacement, theta is what, angular displacement. उसके बाद क्या पूछा है आपको, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ही पूछा है, तो ठीक है। मिनट हैंड, मिनट हैंड का बच्चों टाइम पीरियड पता है आपको कुछ? हाँ सर, मिनट हैंड का टाइम पीरियड होता है 60 मिनट, 60 मिनट में तुम्हारा मिनट हैंड जो एक चक्कर पूरा कंप्लीट कर लेता है। चलो अब मुझे बताओ ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, omega is theta upon T, ठीक है। अब ओमेगा कितना है, ओमेगा यानी कि क्या होता है, ओमेगा मतलब होता है बच्चों 2 pi upon capital T equals to theta upon small T. हमें ये थीटा निकालना है और स्मॉल टी और कैपिटल टी में क्या फर्क है। देखो अभी क्वेश्चन में आपको दिया गया था 15 मिनट, 15 मिनट में कितना एंगल कवर होगा, दिस 15 मिनट ये जो दिया गया है दिस इज स्मॉल टी, 15 मिनट। तो कैपिटल टी क्या लेना, कैपिटल टी मतलब होता है बच्चों time period, time period of minute hand, जो कितना होता है 60 मिनट। अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे 15 मिनट है और 60 मिनट है, तो इसको सेकंड्स में कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आंसर आ जाएगा उसका। देखो 2 पाई अपॉन कैपिटल टी कितना है 60 मिनट इनटू स्मॉल टी कितना है 15 मिनट इक्वल्स टू थीटा। क्या हम ऐसे सॉल्व करेंगे इसको? हाँ चलो 15 इंटू सिक्सटी कितना हो जाएगा, 15 इंटू फोर इज सिक्सटी, ओके, यानी कि ये 4 और ये भी कट जाएगा, तो थीटा कितना आएगा बच्चों, थीटा आ जाएगा आपका पाई बाय टू। क्या आ जाएगा, पाई बाय टू, रेडियंस में आएगा, किसमें आएगा, रेडियन में। क्या ये आंसर है हमारे पास ऑप्शन में, pi by two radians, pi by two radians मतलब 1.57 रेडियन। हाँ पाई बाय टू कितना होगा, पाई मतलब 3.14 divided by two, that is 1.57 radian. This is the final answer. चलो देखो ये क्वेश्चन का आंसर ये होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, a particle is moving along a circular path of radius 7 metre. चलो कोई पार्टिकल है जो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है और उसकी उसने रेडियस दी है कितनी है, 7 metre, okay, with uniform speed. Uniform speed unit देखो जरा स्पीड का, आपको दो स्पीड दिए रहेंगे क्वेश्चंस में हमेशा, एक तो एंगुलर स्पीड दिया रहेगा या फिर लीनियर स्पीड दिया रहेगा। हमें अगर आपको कंफ्यूज होता है कि सर कौन सी स्पीड दी है तो यूनिट चेक करो। ओमेगा का यूनिट होता है बच्चों रेडियन पर सेकंड, और लीनियर वेलोसिटी का यूनिट होता है बच्चों मीटर पर सेकंड। चलेगा? अब आपको कौन सी वेलोसिटी दी है? मीटर पर सेकंड। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ वी, ठीक है, आपको ओमेगा नहीं दिया है। चलो आगे, time taken by the particle for one and half revolution will be, पहले तो मुझे ये बताओ वन एंड हाफ रिवॉल्यूशन, चलो निकालना क्या है, टाइम पीरियड निकालना है हमें। One and half, half revolution कितना होगा पहले मुझे ये बताओ, वन एंड हाफ रिवॉल्यूशन कैसे दिखाई देगा? देखो ये एक सर्कल हो गया, मेरी डायग्राम थोड़ी अच्छे से नहीं आएगी लेकिन थोड़ा आप एडजस्ट कर लेना। ये एक सर्कल हो गया, इमेजिन कर लो, ये एक कंप्लीट चक्कर हो गया। देखो मान लो यहाँ से आप निकले और यहाँ से ऐसा गोल घूम के यहाँ तक आ गए, एक चक्कर कंप्लीट हो गया। अब मुझे दूसरा चक्कर निकालना है, तो अब दूसरे चक्कर की मैं शुरुआत करता हूँ। यहाँ से एक चक्कर हो गया है मेरा, वन रिवॉल्यूशन हो चुका है ऑलरेडी। उसके बाद plus plus half revolution, half revolution यानी कि क्या आ रहे हैं, यहाँ से निकलो और यहाँ तक पहुंच जाओ, दिस इज हाफ रिवॉल्यूशन। ये यहाँ से लेके यहाँ तक दिस इज व्हाट रे हाफ रिवॉल्यूशन। समझ पा रहे हो हाफ रिवॉल्यूशन क्या होता है? चलो इसको हो गया, इसको कहेंगे हम वन एंड हाफ रिवॉल्यूशन। इसको हम क्या कहेंगे, वन एंड हाफ रिवॉल्यूशन। अब मुझे ये बताओ बच्चों, कोई भी चीज़ हो, जब भी आपको स्पीड गिवन होती है, स्पीड गिवन होती है, स्पीड का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन व्हाट, बोलो जल्दी, डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब मुझे बताओ कितना डिस्टेंस कवर करोगे आप वन एंड हाफ रिवॉल्यूशन में? देखो एक रिवॉल्यूशन मतलब पूरा सरकमफ्रेंस कवर हो गया, पूरा सरकमफ्रेंस यानी टू पाई आर. फिर उसने हाफ रिवॉल्यूशन कवर किया, हाफ रिवॉल्यूशन नहीं कितना डिस्टेंस, हाफ रिवॉल्यूशन मतलब आधा circumference, that is pi r upon time और स्पीड यानी कि वी। अब इसको सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। अब सॉल्व करने के लिए मैं थोड़ा इसमें पेज ऐड कर देता हूँ, एक, एक सेकंड, इसमें थोड़ा एक पेज लगेगा हमें, अ, चलो कोई बात नहीं, मैं ऊपर का पोर्शन इरेज कर देता हूँ, ऊपर का जो पोर्शन है इरेज कर देता हूँ, आप इसको लिख लो। ये हमें स्पेस लगेंगी सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन को। चलो आपको अभी v दिया है, t निकालना है और, अ, r भी दिया गया है। चलो इसको निकाल सकते हैं अभी हम आराम से। V गिवन है आपको सात और two pi r plus pi r हो गया थ्री पाई आर और upon time. So time equals to three pi r is seven upon r is seven given है, ए भी seven, seven seven cancel, three pi second ये आंसर होना चाहिए बच्चों। कितना आंसर होना चाहिए, three pi second, three pi second. एक बार चेक कर लेते हैं है क्या आंसर है। थ्री पाई यानी अराउंड हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा रे हमें तो। हम्म, चलो करते हैं। Three into pi three point one four, तो कितना आएगा, चार त्रिक बारह, एक तीन एक चार, तीन त्रिक नौ, नाइन पॉइंट फोर टू। देखो कितना भी मैं हिंदी में बात कर लूँ, मुझे जो मल्टीप्लिकेशन है वो मराठी में जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा नाइन पॉइंट फोर टू। हिंदी की बोलते बोलते बीच में मैं थोड़ा मराठी भी बोलते जाऊँगा। चलो नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। फोर के जी ball swing in a vertical circle, in a vertical circle at the end of chord. Okay, mass दिया गया है बच्चों आपको कितने केजी का, फोर केजी का। Swing in a vertical circle at the end of chord one metre long, chord की लेंथ दी गई है आपकी वन मीटर, यानी कि हो क्या रहा है, कोई तो भी मास होगा यहाँ पे, इसे धागे से बांधा और इसे गोल घुमाया, इसको क्या किया, ऐसे गोल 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 घुमाया, ओके। और इसकी लेंथ, रेडियस, लेंथ और रेडियस एक ही हो गया ना बच्चों, यहाँ पे कितना आएगा, 1 मीटर। चलो next, maximum speed at which it can swing if cord can sustain maximum tension of 140 newton. पहले तो मुझे ये बताओ, ये क्वेश्चन जो है बच्चों ये है वर्टिकल circular motion का। किसका? वर्टिकल circular motion का। यहाँ पे कहीं भी हॉरिजॉन्टल वर्ड नहीं बोला, ये बोला है उन्होंने वर्टिकल सर्कल में घूम रहा है। तो वर्टिकल सर्कल में पहली बात तो टेंशन कांस्टेंट नहीं रहता, टेंशन वेरी होता है। सबसे ज़्यादा टेंशन कहाँ पर रहेगा आप मुझे बताओ, लोवेस्ट पोजीशन पे रहेगा, लोवेस्ट पोजीशन पे रहेगा कि हाईएस्ट पोजीशन पे रहेगा? बताओ आप कि हाईएस्ट पोजीशन पे रहेगा। तो बच्चों इसका आंसर होता है लोवेस्ट पोजीशन पे, लोवेस्ट पोजीशन पे तुम्हारा टेंशन सबसे ज़्यादा होगा और स्पीड भी सबसे ज़्यादा यहीं पे होगी, ठीक है। अब जरा इसको सॉल्व करते हैं। अब मैं आपको एक फॉर्मूला देता हूँ, इसको याद करना, रट लेना अच्छे से। टेंशन एट एनी पॉइंट का फॉर्मूला है ये, ये इंपॉर्टेंट है सीईटी को लेके। टेंशन एट एनी पॉइंट हमेशा याद रखना है formula, T equals to, T equals to M V square by R plus plus M G cos theta. ये फॉर्मूले को बच्चों कुछ भी करके, कुछ भी करके अच्छे से याद कर लेना, ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। सर ये मोडून काऊन राहिलो, मोडून नाही राहिलो, हायलाइट करून राहिलो मी, थांबा। ये है सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, ठीक है। अब थीटा क्या लेना बच्चों, थीटा क्या लेना, देखो थीटा मतलब लेना है आपको, थीटा लेना होता है एंगल। जैसे कि मान लो ये आपका वर्टिकल circular motion है, तो थीटा मेजर किया जाता है लोवेस्ट पोजीशन से। सपोज आप यहाँ पे हो, आप ये बी पॉइंट पे हो, और एंगल कहाँ से मेजर करोगे आप, ए से। तो ये एंगल अगर बी पे हो तो कितना एंगल हो जाएगा थीटा, 90 डिग्री। चलो यहाँ पे हो तो कितना एंगल हो जाएगा टोटल, नहीं ए से मेजर करना है आपको 180 डिग्री। ये सिंपल है। चलो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ओके, मुझे एक पेज ऐड करने दो इसमें, इसमें मुझे एक पेज ऐड करने दो, मुझे लगेगा पेज, हमें यहाँ पे एक पेज ऐड करना पड़ेगा। ऐड पेज, हाँ कर दिया हमने पेज ऐड। हम्म, एक सेकंड, हाँ चलो अब इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पेज ऐड करते हैं। तो उसने क्वेश्चन में देखो, अभी क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हमें, क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि मैक्सिमम टेंशन आपको दिया है 140 न्यूटन, और मैक्सिमम टेंशन कौन से पोजीशन पे होता है बच्चों, लोवेस्ट। तो चलो वो फॉर्मूला लगाते हैं, T equals to M V square by R plus M G cos theta. अब मुझे बोले थीटा बता दो लोवेस्ट पोजीशन पे क्या है, ठीक है। लोवेस्ट पोजीशन पे दो चीज़ें होने वाली है, तुम्हारा टेंशन मैक्स होने वाला है, थीटा जीरो होने वाला है, और वी निकालना है हमें। चलो निकालते हैं। टी की वैल्यू दी गई है आपको 140, मास दिया गया है शायद से 4 केजी मास दिया गया है हमें, हाँ 4 केजी मास दिया गया है। तो मैं यहाँ पे वैल्यू डाल लेता हूँ, 4 केजी मास, वी स्क्वायर निकालना है, आर की वैल्यू 1 दी गई है। चलो यहाँ पे 4, जी की वैल्यू 10, कॉस जीरो, कॉस जीरो बच्चों 1 होता है। अब इसको सॉल्व करो, यहाँ पे 40 आ जाएगा, ये 140 तो यहाँ पे आ जाएगा 100 equals to 4 V square. So V square equals to 25, यानी कि v equals to 5 मीटर पर सेकंड, ये इसका आंसर है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Difference between tension at lowest and highest position. पहले तो मुझे ये बताओ टेंशन एट एनी पॉइंट का फॉर्मूला क्या दिया था हमने? टेंशन एट एनी पॉइंट का फॉर्मूला था हमारा M V square by R plus M G cos theta. अब आप ही बताओ मुझे लोवेस्ट पोजीशन पे, लोवेस्ट पोजीशन पे थीटा कितना हो जाएगा? 0 डिग्री। हाईएस्ट पोजीशन पे थीटा कितना हो जाएगा? 180 डिग्री। 2 मिनट पहले हमने देख लिया था ये तो। चलो अब लगाओ ये फॉर्मूला। अब डिफरेंस बोला है उसने, difference between lowest and highest position of a body performing vertical circular motion is 120, then the mass of the body is nearly. सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं tension at the highest point minus tension at the lowest point, हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा ये। चलो फॉर्मूला लिखो, M V square by R, M V square by R plus M G cos theta, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा लोवेस्ट पोजीशन का एम, सॉरी एक second, M V square by R plus M G cos theta, ठीक है, एम जी कॉस थीटा। हमें वैल्यूज भी डालनी पड़ेगी। देखो velocity at the lowest position और velocity at the highest position, हमें ये भी वैल्यू डालनी पड़ेगी। तो इसका मैं डायरेक्टली आंसर लिख लेता हूँ। ये आंसर डायरेक्टली होता है बच्चों सिक्स एम जी। क्या होता है? सिक्स एम जी। कैसे निकाला आपने? देखो सिंपल ट्रिक है, तो मैं इसको सॉल्व करवा के देता हूँ बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है। Velocity at the highest point होता है, velocity at the highest point होता है, मैंने लिखने में थोड़ा गलत किया है, यहाँ पे लोवेस्ट माइनस हाईएस्ट करना पड़ेगा हमें। क्यों? क्योंकि tension at the lowest point greater होता है हाईएस्ट पॉइंट से, तो यहाँ पे जो आंसर जनरेट होगा वो निगेटिव जनरेट होगा, चलेगा, तो बाद में हम उसको क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो velocity at the highest point कितनी होती है? रूट जी आर, और उसका क्या है? स्क्वायर। मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख लेता हूँ G R plus R R cancel. Highest point पे थीटा कितना होगा? 180, तो वहाँ पे माइनस साइन जनरेट होगा, तो यहाँ पे माइनस एम जी, ओके। चलो उसके बाद, उसके बाद माइनस माइनस यहाँ पे velocity at the lowest point होती है five G R, five G R upon R, तो R R cancel minus M G cos theta, lowest point पे कितना होगा? थीटा की वैल्यू जीरो होती है, तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चों एम जी, ठीक है। अब देखो ये एम जी और एम जी कट गया, माइनस फाइव एम जी और ये माइनस एम जी, ये हो जाएगा बच्चों माइनस सिक्स एम जी। मैंने बोला था यहाँ पे निगेटिव साइन आएगी, तो इसलिए हमें T L minus T H करना है, ठीक है। क्या करना है? T L minus T H. तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, T L minus T H हमेशा सिक्स एम जी होता है। और ये लास्ट ईयर ये जो चीज़ थी इस पर एम सी क्यू पूछा गया था एच एस सी बोर्ड में, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो मैंने आपको जो डिस्क्रिप्शन दिया है इसको थोड़ा इरेज कर देता हूँ मैं, एक सेकंड हटा देता हूँ। इसका हमें कोई ज़रूरत तो नहीं है फाइनल डेरिवेशन का, बस आपको याद क्या करना है मैं ये बता देता हूँ, आपको याद क्या करना है वो बता देता हूँ मैं। चलो नेक्स्ट, अब डायरेक्टली आते हैं क्वेश्चन पे। अब T L minus T H क्या हमने डिराइव किया था? सिक्स एम जी। इसको कुछ भी कर ले याद, कुछ भी करके इसको याद करो, कुछ भी करके याद करो, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है एचएससी बोर्ड के लिए। T L minus T H is what six M G. अब फाइनल इसको सॉल्व करते हैं। T L minus T H आपको दिया गया है one twenty newton, difference between six M निकालना है शायद से हमें, और जी दिया गया आपको टेन इंटू एम, तो ये सिक्सटी यानी कि एम कितना हो जाएगा बच्चों दो के जी। सिंपल क्वेश्चन था, बस इसमें ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट था, इसको याद कर लेना अच्छे से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। Next, a table fan attain speed of ये 120 आरपीएम। पहले ये बताओ ये क्या दिया गया है 120 आरपीएम। बच्चों ये दिया होता है आपको रिवॉल्यूशन पर मिनट, इसको क्या पढ़ना है हमें रिवॉल्यूशन पर मिनट। ये एक्चुअली होता है क्या, इसको एंगुलर फ्रिक्वेंसी बोलते हैं या एंगुलर स्पीड बोलेंगे, लेकिन हमें इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा सबसे पहले। कभी भी आपको आरपीएम दिखा सबसे पहले उसको रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट करो। कैसे करोगे, 120 रिवॉल्यूशन को लिखो 2 पाई रेडियन, एक रिवॉल्यूशन मतलब 2 पाई रेडियन होता है और एक मिनट मतलब 60 सेकंड्स होते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा 2 यानी कि 4 पाई रेडियन पर सेकंड, ये मिल गया हमें ओमेगा। चलो ओमेगा तो मिल गया, अब आगे कैसे सॉल्व करना है, टाइम दिया गया आपको। A table fan attain a speed of 120 RPM in 10 second. How many rotation have the blades performed? Time दिया गया है आपको कितना, 10 सेकंड। और क्या पूछा है, रोटेशन पूछा है। हाउ मेनी रोटेशन यानी कि बच्चों थीटा पूछा है। यहाँ पे लगाना पड़ेगा हमें काइनेमेटिक इक्वेशन, कौन सा लगाओगे, देखो इसको काइनेमेटिक इक्वेशन अगर सॉल्व करते हैं तो हमें इनिशियल ये जो वेलोसिटी दी गई है ये फाइनल वेलोसिटी दी गई है। क्यों, उसने वर्ड यूज किया है अटेन। जब भी ये वर्ड आएगा अटेन, इसका मतलब क्या है कि कोई भी चीज स्पीड अटेन करती है तो शुरुआत उसकी जीरो से होगी। कोई भी अगर फैन को आप ऑन करते हो तो उसका फैन इनिशियली जीरो पोजीशन पे होगा या जीरो स्पीड पे होगा, बाद में उसकी स्पीड कुछ अटेन करेगा। तो ऐसे केसेस में ओमेगा इनिशियल क्या लेना है बच्चों आपको, जीरो। अब लगा दो ये formula, V square equals to U square plus twice S, ठीक है। फाइनल इसको अगर मैं रोटे circular motion के फॉर्म में लिखूं तो मुझे ऐसे लिखना पड़ेगा, v मतलब final velocity that is v square F, initial velocity v square I plus two alpha into S. लेकिन एक सेकंड, हमें अल्फा नहीं पता है, हमें निकालना पड़ेगा अल्फा। ये एक फॉर्मूले से निकल सकते हैं और दूसरा कौन सा formula, S equals to U T plus half A T square, S equals to U T plus half A T square. उससे अगर जाते हैं, एक सेकंड, टाइम दिया गया है, डिस्टेंस नहीं दिया है, नहीं, v equals to U plus A T से जाना पड़ेगा हमें, पहले अल्फा ही निकालना पड़ेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन में सबसे पहले बच्चों हमें अल्फा निकालना पड़ेगा। मैं एक पेज ऐड कर देता हूँ, चलो एक पेज ऐड कर देता हूँ मैं, एक पेज ऐड कर देता हूँ। देखो अभी तो सबसे पहले हमें ए वी ए निकालना पड़ेगा, तो v equals to U plus A T ये लगाओ। इसको मैं कैसे लिखूंगा, W final W initial plus alpha into T. W final हमें दिया गया था, शायद से हमने निकाला भी था, फोर पाई, कितना है four pi. W initial zero, alpha हमें निकालना है, टाइम दिया गया है टेन सेकंड, तो अल्फा कितना आ जाएगा फोर पाई बाय टेन यानी कि two pi by five, two pi by five. अब अल्फा मिल गया हमें, अब हमें चाहिए S equals to U T plus half A T का स्क्वायर, ये इक्वेशन लगा दो, अभी सिंपल है ये तो। एस मतलब होता है बच्चों थीटा, यू मतलब डब्ल्यू इनिशियल, टी मतलब टाइम, हाफ ए मतलब अल्फा, टी मतलब टी का स्क्वायर। अब देखो ये लीनियर रिलेशन है और ये एंगुलर रिलेशन है, ठीक है। अब चलो हमें थीटा निकालना है, ओमेगा इनिशियल तो हमारा जीरो था, हाफ अल्फा की वैल्यू हमने निकाली थी two pi by fifty, two pi by five into time की वैल्यू टेन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, ये दो दो कट गया, ये टू ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी पाई आंसर आना चाहिए, ट्वेंटी पाई रेडियन। क्या आ जाएगा, ट्वेंटी पाई रेडियन। ऑप्शन में देख लेते हैं है कि नहीं, twenty pi radian. How many twenty pi radian, अब ये एंगल हो गया, ओके। अब हमें इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा रोटेशंस में। देखो हाउ मेनी रोटेशन पूछा है उसने, देखो अभी क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। अब ये जो मिला है हमें थीटा, देखो अभी जब एक रोटेशन होगा तो कितना एंगल कवर होगा, टू पाई रेडियन। हमारे पास कितने रेडियन कवर हो गए, twenty radian, twenty pi radian, sorry यहाँ पे आंसर गलत लिख दिया मैंने, ट्वेंटी पाई रेडियन कवर हो गया, तो कितने रोटेशन होंगे, एक्स रोटेशन। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, कैसे करोगे, twenty pi upon two pi, pi pi cancel, यानी कि answer is ten, ten rotation इसका आंसर है बच्चों, टेन रोटेशन, ठीक है। क्या आंसर है इसका, टेन रोटेशन, ये इसका आंसर है बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following statement is false for a particle moving in a circle with a constant angular speed? Okay, पहली बात तो कांस्टेंट ओमेगा बोला है उसने, ये पहले निकाल कर, तो कांस्टेंट ओमेगा मतलब यूसीएम वाली केस है, ये कौन सी केस है, यूसीएम वाली केस है। चलो इस यूसीएम में कौन से एक्सेलरेशन होते हैं पहले मुझे ये बताओ। यूसीएम में बच्चों अल्फा जीरो हो जाएगा तो एटी भी जीरो हो जाएगा, सिर्फ आपका AC not equals to zero. ये अच्छे से याद करना, दिस इज एमसीक्यू, ठीक है, ये एमसीक्यू बनता है। यूसीएम में कौन सी चीज़ जीरो होती है कौन सी नहीं होती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, याद रख पाओगे। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फिर उसके बाद पहला टर्म पढ़ते हैं, velocity vector is tangent to the circle. Yes, उसने पूछा क्या है, फॉल्स स्टेटमेंट। पहली बात तो ये सर्कल है, ये रेडियस वेक्टर है, ठीक है, ये रेडियस वेक्टर है R, velocity vector is tangential to the circle, ऐसे रहता है वेलोसिटी वेक्टर। अब हमारे इस केस में एक ही एक्सेलरेशन है, कौन सा है, सेंट्रीपेटल, उसकी डायरेक्शन हमेशा कैसी होती है, टुवर्ड्स द सेंटर, एसी, ऐसी डायरेक्शन रहेगी एसी की, ठीक है। और एसी और वी में कितना एंगल है, 90 डिग्री। अब देखो इसको पढ़ते हैं, velocity vector is tangent to the circle, हाँ टेंजेंट है, वी की देखो, वी देखो सर्कल को टेंजेंट है। The acceleration vector point towards the centre of the circle, हाँ ये भी सही है। देखो यहाँ पे आपका सेंटर है और आपका एक्सेलरेशन टुवर्ड द सेंटर होता है क्योंकि इसमें एसी है, ए अल्फा और एटी तो जीरो है। Velocity vector and acceleration vector are perpendicular to each other, हाँ सही है। तो इसका आंसर क्या होगा, नन ऑफ द अबव. चलेगा, आगे बढ़ते हैं। Wheel has an angular acceleration alpha, तीन रेडियन पर सेकंड स्क्वायर, तीन रेडियन पर सेकंड का स्क्वायर। उसके बाद And an initial angular speed omega दिया गया है बच्चों आपको दो रेडियन पर water second in time t equals to two second it has rotated through angle of theta निकालना है बच्चों हमें। सिंपल काइनेमेटिक इक्वेशन लगा दो रे कोई भी, तो वो वाला लगा लेते, theta equals to omega initial into t plus half alpha t का स्क्वायर। अब ओमेगा इनिशियल कितना है दो, टाइम कितना है दो, प्लस हाफ अल्फा, अल्फा कितना दिया गया आपको, अल्फा दिया गया है तीन, थ्री, और टाइम कितना दिया दो, दो का स्क्वायर चार। अब इसको सॉल्व करो, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा चार। सिक्स और चार कितना हो जाएगा ten, ten radian is the answer. Simple question था, लेकिन बस इसमें काइनेमेटिक इक्वेशन अप्लाई करना था, ठीक है। कितना आंसर आया था अपना टेन, तो आंसर इसका क्या है टेन आंसर है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, the direction of omega and alpha. देखो इसकी डायरेक्शन बड़ी इंटरेस्टिंग होती है। ओमेगा की डायरेक्शन जो होती है अलॉन्ग द एक्सिस होती है। अब हमेशा याद रखना ओमेगा एंड अल्फा इनकी डायरेक्शन सेम हो सकती है। कब? जब ओमेगा इंक्रीजिंग हो, जब ओमेगा क्या हो, इंक्रीजिंग हो, ठीक है। और omega and alpha, omega and alpha इसकी डायरेक्शन जो है, इसकी डायरेक्शन जो है वो अपोजिट हो सकती है। अपोजिट कब? कब? जब, जब ओमेगा क्या हो, डिक्रीजिंग हो। ओमेगा क्या हो, डिक्रीजिंग हो। सिंपल। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, पढ़ो इस क्वेश्चन को। ऑलवेज सेम नहीं, ऑलवेज सेम नहीं होता है। अपोजिट, अपोजिट, अपोजिट होता है, अपोजिट होता है, लेकिन कब? जब ओमेगा डिक्रीजिंग हो। Opposite when angular velocity increases, wrong. Same when angular velocity decreases, ये भी wrong. Same only when angular velocity increases and opposite when angular velocity decreases. This is the correct answer, D. Okay, चलो नेक्स्ट। अब पार्टिकल मूविंग, इसमें ऑप्शन नहीं दिए गए हैं मैंने, इसको आपको खुद सॉल्व करना पड़ेगा। चलो दिमाग लगाओ जरा इसको। A particle is moving, a particle is moving in a uniform circular motion with radius r. Okay, ये रेडियस क्या देता हूँ इसका, मैं आर लेता हूँ। In quarter revolution, in quarter revolution the distance and displacement covered by the particle. What is quarter revolution, पहले ये बताओ मुझे। क्वार्टर कौन सा क्वार्टर, वो वाला क्वार्टर नहीं, देखो क्वार्टर इसको बोलते हैं, पागल, क्वार्टर इसको बोलते हैं। ये दिख रहा है, this is one quarter. Quarter मतलब वन फोर्थ, क्वार्टर मतलब वन फोर्थ, हमेशा याद रखना, this is quarter, this is quarter. तो एक क्वार्टर जब हो जाएगा तो ए से आप बी पे चले जाओगे, तो मुझे बताओ यहाँ से लेके जब ए से लेके आप बी पे चले जाओगे तो कितना एंगुलर, अ, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कवर होगा। देखो अभी डिस्टेंस क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस इज एक्चुअल पाथ। तो डिस्टेंस ये हमारे केस में, हमारे केस में ये वाला पोर्शन हो जाएगा। देखो अच्छे से, this is distance, this is what रे डिस्टेंस। पहले इसको निकालो, कैसे निकालोगे? टोटल अगर कवर करता था वो, अ, पूरा का पूरा सरकम, अ, एक सर्कल कंप्लीट करता रहा तो कितना डिस्टेंस कवर होता था, टू पाई आर. लेकिन उसने कितना किया, सिर्फ वन फोर्थ। वन फोर्थ अगर किया तो क्या आएगा answer, pi r by two. ये होना चाहिए डिस्टेंस कवर।
ये क्या होना चाहिए? Distance pi r by two. कैसे? वन फोर्थ डिस्टेंस कवर किया है ना उसने, अगर कंप्लीट सर्कल किया होता तो हम सीधा टू पाई आर लिखते थे, लेकिन उसने वन फोर्थ किया तो हमने वन फोर्थ लिख दिया। अब डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालोगे? देखो अब डिस्प्लेसमेंट इंटरेस्टिंग है। डिस्प्लेसमेंट होता है बच्चों ये शॉर्टकट, ए से बी जाना है ना तो दिस इज द शॉर्टकट, देख पा रहे हो, दिस इज द शॉर्टकट. अब ये कैसे निकालोगे? सिंपल, ये अगर आपका रेडियस है, मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, पेन चेंज कर लेता हूँ, मैं पेन चेंज कर लेते हैं। चलो ये वाला पेन लेकर देखते हैं, ये आ रहा है कि अच्छे से? नहीं, ये भी नहीं आ रहा है, इसको काले पेन से ही निकालना पड़ेगा, मान नहीं रहा है, नहीं क्या? चलो कोई बात नहीं। ये आर और ये आर, हमें ये निकालना है। ये कैसे निकालो? लगाओ पाइथागोरस थ्योरम, निकालो ये एक्स को, क्या आएगा ये एक्स, एक्स को फाइंड करना है सर, याद मत दिलाओ। देखो R square plus R square, ये आ जाएगा बच्चों रूट टू आर, एक्स मिल गई, एक्स क्या होगी? मिल गई। यही तो डिस्प्लेसमेंट है तुम्हारा। एक सर्कल से जब आप यहाँ से क्वार्टर डिस्टेंस कवर करोगे तो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट, और ये एक्स कितना आया आपका? Root two into what r, root two into what रे r, root two into what r, this is the displacement, simple. तो ये थे मेरे टॉप टेन क्वेश्चन mhtcet को लेके पहले चैप्टर पे सर्कुलर मोशन पे। मैं बाकी चैप्टर पे भी आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन लेके आऊंगा और आपको पूरा सॉल्यूशन दूंगा, आपको मैं पूरी हेल्प करूंगा आपको अच्छे से अच्छा कॉलेज लेने में, ठीक है। चलो thank you so much everyone, bye, see you.